फैनली ओर दिन आई गया है सर जिसका हम इंतजार कर रहे थे क्यों कि इस एक्जाम का डेट बेटा है वन विक के लिए मद सेवन टू टेन डेज एक्स्टेंड कर दिया गया था और अब ओर दिन आ चुका है सर अब ओर समय आ चुका है सर जब हम चीजों को परफॉर्म करने व है जब तक एक्जाम का देने नहीं जाओगे ना तब तक आप फेज में रहते हो कितनों तो ऐसे करेंगे ना जो सेंटर पर जाओगे पूरे बुक और उठाके लेगे चले जाना सेंटर पर वहां पर लगेगा यहीं से कोशन उठके आ रहा है भाई इतना दिन पढ़े वहा क्या कर लोगे आप तो सबसे पहली बास सुन लेना ये वीडियो देख रहे हो ना जितने लोग सुन लेना बेटा जितना पढ़ना था पढ़ चुके आप जो करना एक्जाम में हो जाएगा आपका टेंसर नहीं लेना आपको यह जो आपके अंदर से पूछना आपको लग तो यह सिंगल तुम पहली बार एक्जाम देने जा रहे हो या दूसरी बार जा रहे हो तुम्हारे साथ जो पांच मी बार भी जा रहा होगा उसके शाथ भी यह सी चीज़े तो घबराना नहीं आपको पैनिक नहीं करना आपको गर्मी का तुरा सा हिल्ट का भी ध्यान तो इस तीजों को ध्यान दीजिएगा आप जब भी एक्जामनेशन में इंटर करोगे पानी का बटर लेकर बहुत काम करेगा बैटा एक्जामनेशन में आपको बार बार जब प्यास लेगा न उठके बार जाओगे पोसेबल नहीं होगा और हो सकता है बहुत जगा एलाव भ गहीं होगे तो पूरा कॉलेज को घूम गए इधर से उदर गूम लेते हैं देखते हैं क्या-क्या-क्या करते हैं वैसे पेपर को फले घूम लेना है पूरी तरह से एक कुष्टन से लेकर लास्ट को तक घूम लेना है जब यह घूमने जाओगे न तो इसमें से 10 टू 15 जिसका तो तुम ऑबरो सी यूअर पूछा यह यूटप दो कोalley को जो कॉछले डारेक्ट कोष्चन जो तुम्ह अच्छा से आता हो पूछ ले सर इस तरह कोई शॉक्षचन आएगा ज Completely पूछ या वんな प्रिशान के तो वहीं चीज़ करना है आपको और थोड़ा सा पेसेंस रखके थोड़ा सा अपने आपके चीजों को हैंडल करना इसी तरीके से हो जाएगा चीज़े तो इस सब ध्यान दीजेगा पूरा घूमना है सर और एक जब घूम के आगए न तो आप कटेग्राइज कर पैपर में कितना टाइमें तरह आए और किसी पी कुष्टन के साथ क्यार मत कर लेंगे यह संधिक मैं और जिद्धी अएस तरह का तो गेम ओभर कर देगा एक्जामिल क्योंकि जान फूज को लोगों यह चोड़ तो बाई तुम और बी पूस्टन के नहीं पर असको देखो न नहीं रहा होगा तो ऐसा गलती नहीं करना जो तुम्हारा फेवल सब्सक्राइब क्वेश्चन बने एक मिनट दो मिनट मैक्सिमम सर तो ठीक है नहीं तो फिर हम नेक्स में बूब कर जाएंगे और जब आप अपने पास टाइम मिलेगा ना ओफर वल पेपर करने के बाद तब तो उस क्वेश्चन पर तुम टाइम देना कोई दिक्कत नहीं है तो वहां से टाइम बचे का तभी और मुस्ट अच्छे हुए में आप लोग इतना पढ़े हो इतना मेनत कियो अच्छा करने वाले हो पूरी जेनिक टीम की तरफ से आप सभी को all the very best जाईए अच्छे से फ मैं वीडियो बनाऊंगा फिर पूछेंगे आप लोगों से कितना एटेम क्या वेटा तो जरूर बताना आप लोग जाईए अच्छे से फोर के आईएगा थेंक्यू थेंक्यू सो मच